लोगसभा चुनाव प्रचार के अंदिम दिन पुर्व ग्रह मंतरी बाला बच्चन ही बढ़वानी जीले की खेतिया में रोड़ चो किया है और कॉंग्रिस प्रत्याशी पूरलाल खर्ते को विजब बिनाने की अपिल की वही आम सभा को संभुदित करते वे प्रदेश और देश के भाजपा सरकार पर जम कर हमला बोला लोगसभा चुनाव की चौथे चुरण के लिए 13 मई को मतदान होगा चुनाव प्रचार के अंदम दिन शनिवार को कॉंग्रिस और भाजपा प्रत्याशी ने अपनी अपनी जीत के लिए पूरी ताकत जोगती है बड़वानी जिले की खेतिया में चुनाव प्रचार अभ्यान समाप्त होने के पहले कॉंग्रिस ने रोड़ शो किया है जिसमें पूर्व ग्रह मंत्री बाला बच्चन सहित बड़ी संख्या में कॉंग्रिस का रिकरता शामिल हुई रोड़ शो समापन के बाद आमसभा आईज़ित की गई है जिसे संभुधित करते हुई बाला बच्चन ने भाजपा के नीतियों पर प्रहार करते हुई कॉंग्रिस की सुनिश्चित जीत बताई है जिसमें हमारे अनुसुचित जाती जन जाती जिसमें हम आदिवासी दलीत और उसके बाद पिछ्डे वर्ग के हमारे भाई और बहनों को देश के समिधान के मुताबिक हमको जो आरक्षन मिल रहा है जैसा कि मैं बता रहा हूँ आप लोगों को आदिवासी और दलीत समाज के भाई तो हमारे सब जानता ही बाकी कोली समाज के भाईयों को भी बताना चाहता हूँ कि ओभी भाईया आप लोग भी आरक्षन के अंतरगत आते हो तो पहला काम या आरक्षन को खतम करने का काम करेंगे, सविधान को खतम करने का काम करेंगे, लोगतंत्र को खतम करने का काम करेंगे, इसलिए आप लोग चुकना मत, उसके पहले इनको आप लोगों को खतम कर देना है, इस बात का आप लोग ध्यान लखना है लोगसभा शुनाओ को लेकर के कांग्रेस की स्थती को लेकर बता रहे हैं पूरो मंत्री श्रीबाला बच्चन जी आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि खरगोन बढ़वानी लोगसभा में हमारी कांग्रेस पार्टी की स्थती बहुत मजबूत है और कोई डाउट और कोई संचय नहीं है हमारे कांग्रेस पार्टी के उमिर्वार को ये लोगसभा छेतरी की जनता भारी बहुमत से जिताएगी और अब पूरलाल खर्टे जी की जित निशीत है और देश में कांग्रेस गटबंदन की सरकार भी बनेगी और अच्छे ओटोस हम खरगोन बढ़वानी लोगसभा को हम जितेंगे जिस तरह से जो हमारे कांग्रेस पार्टी के पदादीकारियों में उसके बाद में हमारे कारकरताओं में जो जो सो रोधसा है ओटिंग डलवाने के लिए और मददाताओं का भी जो और लाल खर्टे जी के और हाथ के पंजे का पक्ष लेने का जो गुजहान जो जिकरा है इससे निश्यती 13 माई को जो पर्सु जो ओट पड़ेंगे अच्छे ओटोस हम इस सिट को जितेंगे। यहां की पूरो विधायक के बारती जनतापाड़ी में जाने का क्या प्रभाव हो सकता है। उसका विपरीत परभाव जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भाजपा ने जिस तरह से जो एजंडा की कांग्रेसियों को तोड़ तोड़ सी भाजपा में लेने का जो काम किया है उसका परिणाम चार जून को जब रिजल्ट खुलेंगे तो पता चल जाएगा कि चंदर भा जिती करने का परिणाम क्या होता है